आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करेंगे contraception के बैरियर मेथड्स के बारे में कि एक्चुअल में contraception के बैरियर मेथड्स कौन-कौन से होते हैं जिनसे आप प्रेगनेंसी को प्रिवेंट कर सकते हैं। सो गाइस बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग, यूजफुल और इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। गाइस पिछले वीडियो में हमने यहाँ पर contraception के नेचुरल मेथड्स को बहुत ही प्रॉपर तरीके से डिस्कस किया था। वो वीडियो अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप देख सकते हैं। ओके गाइस, आज के इस वीडियो में हम यहां पर ओनली डिस्कस करेंगे contraception के बैरियर मेथड्स को कि contraception के बैरियर मेथड्स क्या-क्या होते हैं। गाइस यहाँ पर जो contraception का बैरियर मेथड जो फर्स्ट है वो है Male Condom. जो Male Condom होता है ये एक टाइप का long thin deflated balloon shape का होता है जो कि प्रेगनेंसी से प्रिवेंट करता है। प्रेगनेंसी से प्रिवेंट करने के साथ साथ ये हमें इन्फेक्शन से भी प्रोटेक्ट करता है। गाइस यहाँ पर जो कॉन्डोम होता है ये लेटेक्स पॉलीयूरेथेन का बना हुआ होता है जो पार्टनर के पेनिस को पार्टनर के वेजाइना में इंसर्ट करने से पहले पेनिस के ऊपर प्लेस करना होता है। गाइस यहाँ पर जो Male Condom होता है अगर इसके इफ़ेक्टिवनेस की बात करें तो इसकी जो इफ़ेक्टिवनेस होती है वो 85 से लेकर 98% इसकी इफ़ेक्टिवनेस होती है अगर प्रॉपर तरीके से यूज़ किया जाए तो। अगर प्रॉपर तरीके से यूज़ नहीं किया जा सकता है तो इसके 2% फेलियर के भी चांसेस हैं कि ये 2% फेल भी हो सकता है। गाइस यहाँ पर अगर इसके एडवांटेज की बात करें तो जो कॉन्डोम होता है ये ओवर the counter होता है, इसकी जो कॉस्ट होती है बहुत ही लो होती है। इसके साथ साथ जो कॉन्डोम होता है ये हमें इन्फेक्शन से भी प्रोटेक्ट करता है। नेक्स्ट गाइस यहाँ पर contraception का बैरियर मेथड जो सेकंड है वो है डायफ्राम। गाइस यहाँ पर जो डायफ्राम होता है ये एक टाइप का circular dome shaped rubber disc होता है जो फीमेल के वेजाइना के थ्रू इंसर्ट किया जाता है। गाइस यहाँ पर जो डायफ्राम होता है ये फीमेल के वेजाइना के थ्रू इंसर्ट किया जाता है। जो डायफ्राम होता है ये सर्विक्स के ओपनिंग को ब्लॉक कर देता है या फिर कह सकते हैं सर्विक्स के ओपनिंग को कवर कर देता है, जिससे फीमेल के सर्विक्स में जो सीमेन है, जो स्पर्म है वो इंटर नहीं कर पाता है और हम प्रेगनेंसी से प्रिवेंट हो जाते हैं। ओके गाइस यहाँ पर जो डायफ्राम होता है ये मार्केट में अलग-अलग साइज़ के अवेलेबल होते हैं, 2 से लेकर 4 इंचेस तक की। ओके, डिपेंड करता है कि अपर वेजाइना का साइज़ कितना है। गाइस यहाँ पर जो डायफ्राम होता है ये फीमेल अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर सकती हैं, जब अपना मन करे तब जो है अपने हिसाब से उसको रिमूव भी कर सकती है। गाइस यहाँ पर जो डायफ्राम होता है इसको रिमूव करने की अगर बात करें तो इंटरकोर्स करने के सिक्स आवर बाद ही डायफ्राम को रिमूव करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर डायफ्राम में स्पर्मिसाइड जेल होती है जो स्पर्म को किल करने का काम करती है। गाइस यहाँ पर डायफ्राम को रिमूव करने के बाद इसको सॉप और वाटर से वॉश आउट कर दिया जाता है। इसके बाद हम फिर से इसको यूज़ कर सकते हैं। गाइस यहाँ पर जो डायफ्राम है इसके अगर इफ़ेक्टिवनेस की बात करें तो इसकी 80 परसेंट इफ़ेक्टिवनेस होती है और 20 परसेंट फेलियर के भी चांसेस होते हैं। गाइस यहाँ पर जो डायफ्राम होता है इसका एक डिसएडवांटेज भी है, ये हमें इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट नहीं कर सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर Contraception का जो बैरियर मेथड है वो है सर्वाइकल कैप। ये जो सर्वाइकल कैप होता है ये भी एक स्मॉल बाउल शेप्ड की डिवाइस होती है जो फीमेल के सर्विक्स को कवर करने का काम करती है। ये जो सर्वाइकल कैप होता है ये फीमेल के वेजाइना के थ्रू इंसर्ट किया जाता है और जो सर्वाइकल कैप होता है ये सर्विक्स के ओपनिंग को कवर कर देता है, जिससे जो सीमेन है या फिर जो स्पर्म है वो सर्विक्स के अंदर इंटर नहीं कर पाता है। गाइस यहाँ पर जो सर्वाइकल कैप होता है इसको स्पर्मीसाइड के साथ डिजाइन किया जाता है। सर्वाइकल कैप में स्पर्मीसाइड का यूज़ किया जाता है, इसलिए ये दो तरीके से काम करता है। एक तो स्पर्म को सर्विक्स के अंदर इंटर करने से रोकता है, दूसरा यहाँ पर जो स्पर्म होते हैं वो किल भी हो जाते हैं क्योंकि यहाँ पर स्पर्मीसाइड का यूज़ किया जाता है। गाइस यहाँ पर जो सर्वाइकल कैप होता है ये डायफ्राम लाइक ही होता है। अगर इसके इफ़ेक्टिवनेस की बात करें तो इसका 80 परसेंट इफ़ेक्टिवनेस होता है और 20 परसेंट इसके फेलियर रेट भी होता है। ये भी हमें इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट नहीं कर सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो बैरियर मेथड है वो है फीमेल कॉन्डोम। जो फीमेल कॉन्डोम होता है ये एक टाइप का सॉफ्ट लूज फिटिंग सेथ होती है जो कि पॉलीयूरेथेन की बनी होती है, जिसका एक साइड जो है क्लोज होता है। ओके गाइस यहाँ पर जो फीमेल कॉन्डोम होता है ये वेजाइना के अंदर स्पर्म को रिलीज होने से ब्लॉक कर देता है, जिससे प्रेगनेंसी प्रिवेंट हो जाती है। गाइस यहाँ पर जो फीमेल कॉन्डोम होता है इसको इंटरकोर्स करने के एट आवर पहले ही वेजाइना में इंसर्ट किया जाता है। गाइस यहाँ पर जो फीमेल कॉन्डोम होता है ये हमें इन्फेक्शन से भी प्रिवेंट करता है और वेजाइना के अंदर स्पर्म को पास होने से भी प्रिवेंट करता है। अगर इसके इफ़ेक्टिवनेस की बात करें तो इसका 90 परसेंट इफ़ेक्टिवनेस होता है और 10 परसेंट फेलियर रेट भी होता है। गाइस यहाँ पर जो फीमेल कॉन्डोम होता है ये ओवर द काउंटर होता है और काफ़ी इसको थोड़ा सा यूज़ करना इजी होता है और ये हमें इन्फेक्शन से भी प्रिवेंट कर लेता है।
नेक्स्ट यहाँ पर जो बैरियर मेथड है वो है स्पर्मिसाइड्स। जो स्पर्मिसाइड्स होते हैं ये एक टाइप के केमिकल्स होते हैं जो फीमेल के वेजाइना के ऊपर अप्लाई किए जाते हैं। गाइस यहाँ पर जो स्पर्मिसाइड्स होते हैं ये स्पर्म को किल कर देते हैं या फिर स्पर्म को इनएक्टिवेट कर देते हैं। ये जो स्पर्मिसाइड्स होते हैं ये मार्केट में कई सारे फॉर्म में अवेलेबल होते हैं, या टैबलेट फॉर्म में अवेलेबल होते हैं या फिर जेली फॉर्म में या फिर क्रीम फॉर्म में अवेलेबल होते हैं। गाइस यहाँ पर जो स्पर्मिसाइड्स होते हैं इनको इंटरकोर्स के पहले वेजाइना में इंसर्ट किया जाता है। बिफोर इंटरकोर्स इमीडिएटली एप्लीकेटर के थ्रू फीमेल के वेजाइना में इंसर्ट किया जाता है। ये जो स्पर्मिसाइड्स होते हैं अगर इसके इफेक्टिवनेस की बात करें तो इसका जो 18% है ये फेलियर रेट होता है। अगर एडवांटेज की बात करें तो यहाँ पर जो स्पर्मिसाइड्स होते हैं ये हमें मार्केट में ईजिली अवेलेबल हो जाते हैं और लेकिन यहाँ ये जो स्पर्मिसाइड्स होते हैं ये हमें इन्फेक्शन से प्रिवेंट नहीं कर सकते हैं और इसको लेकिन हम बहुत ही ईजिली स्पर्मिसाइड्स को यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर जो बैरियर मेथड है वो है Vaginal sponge. जो Vaginal sponge होता है ये भी एक टाइप का स्मॉल सर्कुलर पॉलीयूरेथेन का स्पंज होता है जिसमें वन ग्राम स्पर्मिसाइड्स इंक्लूड होते हैं। गाइस यहाँ पर जो Vaginal sponge होता है ये फीमेल के सर्विक्स को कवर कर देता है, जिससे फीमेल के सर्विक्स में जो स्पर्म है वो इंटर नहीं कर पाते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर वन ग्राम स्पर्मिसाइड्स होता है जो स्पर्म को किल कर देता है। ओके गाइस यहाँ पर जो Vaginal sponge होता है ये वेजाइना में सिक्स आवर से ज़्यादा देर तक प्लेस नहीं रखना चाहिए और यहाँ पर जो इस Vaginal sponge है इसको ओनली वन टाइम ही आप यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर अगर इसके इफेक्टिवनेस की बात करें तो जो Vaginal sponge होता है इसके 20 परसेंट फेलियर रेट होते हैं। अगर इसके एडवांटेज की बात करें तो ये ओवर the counter होता है, लेकिन अगर इसके डिसएडवांटेज की बात करें तो इसको जो यूज़ करना है वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है और ये इन्फेक्शन को भी प्रिवेंट नहीं कर सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर contraception का जो बैरियर मेथड है वो है non hormonal intrauterine device. Guys यहाँ पर जो नॉन हार्मोनल intrauterine device होती हैं ये फीमेल के यूट्रस के इनसाइड में इंसर्ट की जाती हैं जो फर्टिलाइजेशन को प्रिवेंट करती हैं। ओके गाइस यहाँ पर जो इंट्रा यूटेराइन डिवाइसेस होती हैं इनकी जो इफ़ेक्टिवनेस होती है वो बहुत ही हाई रेट में होती है। इसके अगर फेलियर रेट की बात करें तो 0.6 परसेंट इसका फेलियर रेट होता है अगर इसको प्रॉपर यूज़ किया जाए तो।
नेक्स्ट यहाँ पर जो इंट्रा यूटेराइन डिवाइस होती है ये कॉपर टी होती है जो कि स्मॉल टी शेप की होती है। ओके, जिसमें टू फ्लेक्सिबल आर्म होते हैं। ओके, और यहाँ पर अगर इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो यहाँ पर जो इंट्रा यूटेराइन डिवाइस होती है ये during insertion uterine perforation cause कर सकती है और यहाँ पर मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग जो है वो इंक्रीज़ हो सकती है। नेक्स्ट यहाँ पर जो फीमेल होती है उसमें इन्फेक्शन होने का रिस्क इंक्रीज़ हो जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो इंट्रा यूटेराइन डिवाइस होती है इसको इंसर्ट करने के लिए और रिमूव करने के लिए एक ट्रेंड क्लिनिशियन की रिक्वायरमेंट होती है। सो आई होप आप लोग ये सारी चीज़ समझ गए होंगे contraception के बैरियर मेथड। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज हमारे यूट्यूब चैनल पर मिलते रहते हैं। अगले वीडियो में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे हार्मोनल मेथड्स के बारे में कि contraception के हार्मोनल हार्मोनल मेथड्स कौन-कौन से होते हैं। Okay, thank you.